हेलो क्लास टू अब है आपकी इंग्लिश ग्रामर की क्लास है। इसमें आज का टॉपिक है आपका past tense. Past tense मतलब जो बीत गया है। जब कोई चीज़ बीत जाती है तब हम कैसे बात करते हैं, उसके लिए हम क्या ग्रामेटिकल हमारे ऑर्डर होते हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं past tense के लिए। ठीक है, तो हमारा आज का ग्रामर का टॉपिक है past tense. Past tense जो बीत गया है। जब बीत जाती है कोई चीज़ तो हम कैसे टेंस का प्रयोग करते हैं, टेंस को हम कैसे यूज़ करते हैं, आप आज हम उसको पढ़ेंगे। Past tense यानी the simple past tense is used to talk about a time before now. Now means जो अभी हो रहा है, बिफोर जो बीत गया है, जो अब से पहले बीत गया है, उसके रिगार्डिंग जब हम कुछ टॉक करते हैं तो वो क्या कहलाता है? Simple past tense. The simple past tense is used to talk about a time before now. Before now, अब से पहले जो टाइम बीत चुका है उसको हम बिफोर टाइम बोलते हैं। जब हम उसके बारे में टॉक करते हैं, अबाउट टॉकिंग करते हैं, उसके बारे में जब हम बात करते हैं तो वो हम उसके लिए क्या यूज़ करते हैं? Past tense. So past tense की डेफिनेशन क्या हुई? The simple past tense is used to talk about a time before. Time before अभी से पहले का समय कि जब भी हम टॉक करते हैं, के बारे में बात करते हैं, talking about the time before now, so we are use simple past tense. Simple past tense में सबसे पहले हम करेंगे जो हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं। हेल्पिंग वर्ब कौन सी होती हैं? Is am are. Is am are is a helping verb. ये हेल्पिंग वर्ब हम कब यूज़ करते हैं? इन द प्रेजेंट टाइम, कि अभी ये सब कुछ हो रहा है इन द प्रेजेंट टाइम। ठीक है, we use is am are in present time, is am are में ही यूज़ करते हैं। एंड जब हम बात करते हैं पास्ट टाइम की, we use was and were in past time. तो we use is am are in present time and we use was were in past time. अब कैसे यूज़ करते हैं, आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। He is going to park, वह पार्क गया है, अभी प्रेजेंट में गया हुआ है। He was going to park, अब वो past tense में चला गया, वॉज किसमें चला गया? Past tense में। वह पार्क गया था, गया है और गया था। He is going to park, वह पार्क जा रहा है, वह पार्क जा रहा था। ठीक है, समझ आया? इसकी जगह हमने वॉज कर दिया और इज़ और वॉज हम सिंगुलर के यूज लिए यूज़ करते हैं। ही, she, it और नेमिंग वर्ड के लिए हम इज़ और वॉज का यूज़ करते हैं। They are playing, they are playing, वह खेल रहे हैं। दे वर प्लेइंग, वे सब खेल रहे थे। तो आर जब बहुत सारे के लिए यूज़ करते हैं हम आर, और वर बहुत सारे जो खेल चुके हैं, जो पहले ही खेल लिया है, वो खेल चुके थे। ठीक है, they are playing, they were playing. तो आपको अगर हमने इज़ और आर लिखा है और उसे पास्ट टेंस में चेंज करना है तो इज़ की जगह आ जाएगा वॉज और आर की जगह क्या यूज़ कर देंगे हम, वर। इतना चेंज करना है आपको, इज़ की जगह वॉज और आर की जगह वर। नेक्स्ट है some verbs from their past tense by adding D और E D to the main verb. अब मेन वर्ब कौन सी होती है? जो एक्शन वर्ब होती है, एक्टिव वर्ब्स होती है, जिनसे पता लगता है कि कोई क्या कर रहा है। Something is doing some something, ठीक है, समवन इज डूइंग समथिंग। तो जैसे कोई खेल रहा है तो play, they play, but played, तो ये हो गया पास्ट टेंस में, वो खेल रहा था, ठीक है, खेलता था। जंप, जंप्ड, खेल, जंप करता था, अभी जंप करता था, करता है, करता था। वॉक का वॉक्ड, टॉक का टॉक्ड, डांस का डांस्ड। अब डांस में ऑलरेडी ई लगा हुआ है तो वहाँ हमें डबल ई नहीं लगाने की ज़रूरत, तब हम सिर्फ डी लगा देते हैं। वॉच का वॉच्ड, वर्क का वर्कड। अगर आपसे कहा जाए कि आपको इन जो वर्ड्स हैं इनको कन्वर्ट करना है इनटू द किस में, पास्ट टेंस में, तो आपको क्या लगाना है, डी और ई डी लगाकर इसको आप पास्ट टेंस में कन्वर्ट कर देंगे। और अगर ये किसी सेंटेंस में आ रहा है और आपसे कहा जाए यहाँ पास्ट टेंस का यूज़ करना है तो आप क्या यूज़ करेंगे, उस वर्ब के आगे डी या ई डी लगा देंगे। ठीक है, आगे आपको समझ में। सो, आप लोगों को इसी तरह से जैसे आपकी स्क्रीन पे एक हैप्पी स्टार आ रहा है, आपको ऐसे ही हैप्पी हैप्पी रहना है और आपको इस दुनिया में स्टार की तरह ही शाइनिंग करना है। So good bye and take care.